टाइजर्स अभी बहुत ज्यादा महेंगे बिक रहे हैं सैनिटाइजर बनाने का भी सिंपल तरीका है आपका जो आफ्रशेव होता है या डॉक्टर स्पिरिट होती है जो स्पिरिट होती है उसको आप आदे भाग में नॉर्मल पानी से मिलाएं बिसलेरी के पानी से जो नॉन कंटैमिनेटेड है या अलोवेरा जूस से भी आप उसको मिला सकते है इट कैन भी यूज़ जाजर सैनिटाइजर आपको कोई N95 या स्पेशल मास्क की ज़रुवत नहीं है आप अपने घर में मास्क बना सकते हैं पांच पांच सो रुपए के बेच रहे हैं यह आपके प्रेस के माध्यम से इसमें इसली रोका जा सकता है क्योंकि कोई भी हाथ धोने इनाफ है बट अगर किसी को सैनिटाइजर बनाना भी है तो नॉर्मल डॉक्तर स्पिरिट जो आती है वो बिमार लोगों में या व्रिद लोगों में है और 47% सब क्लिनिकल केसी है सब क्लिनिकल केस म्तलब जिनके अंदर करोना वायरस आया उनकी इम्म्यूनिटी ने खुद बाखुद करोना वायरस से लड़के जीत गई के अंदर कोई symptom C नहीं आए तो 47% सब ने निकल केस का तो किसी को पता ही नहीं चला प्रोक थाम के लिए vitamin C आप जित्ता ज्यादा ले सकें कि वह water-soluble vitamin है ज्यादा लेंगे तो body से excrete हो जाएगा कोई नुकसान नहीं होगा vitamin C लें 8 गंते की नहीं लें stress-free रहें बाकि निबू पानी पी है collector साहब बताई चुके हैं कि आप close proximity में ना एक दूसरे के कोई खास है यह करें कि भीया कोई खास रहा है या किसी को सर्दी है तो मुह पे कोई मास्क लगा लें और 90% dry cough के cases होते हैं मतलब जिसको खकार आ रही है उनमें 90% में करोना वाइरस होने की संभावनाए कम है 90% is dry cough मतलब कोई खकार नहीं आती उन cases में droplet infection से फैलता है और जो कच्रे एक खटे होने वाली जगाए उन पे करोना वाइरस ग्रो करता है डस्बिन के आजू बाजू जहां पत्तियां पड़ी हुई है इन जगाओं को अपन खुद भी है सिटिजन साफ कर सकते हैं